How are you all doing? I hope आप लोग सब अच्छे से हों। मैं अंकिता लाल और मैं आज आप लोगों को पढ़ाऊंगी fifty fourth International Film Festival of India, everything you need to know, वो सब जो आपको जानने की ज़रूरत है। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, आपका काम है कंसंट्रेशन बनाए रखना, एकाग्रचित होकर सुनना और स्क्रीन पर ध्यान देना। और कोशिश रहनी चाहिए आप लोगों की कि यहीं याद हो जाए, ताकि आप लोगों के लिए ही आसान हो। तो बिना समय समय गवाए शुरू करते हैं। Fifty fourth International Film Festival of India, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव I F F I जो है वो 20 नवंबर 2023 को ओपन हुआ है। ये 9 दिन का सिनेमेटिक यानी कि फिल्म से रिलेटेड इवेंट है जो कि 20 से 28 नवंबर चला। लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है doctor Shyama Prasad Mukherjee indoor stadium, Panaji, Goa, India. ये फाउंड किया गया था फिल्म फेस्टिवल I F F I 1952 में, लेकिन 1975 के बाद से ये एक एनुअल इवेंट, वार्षिक इवेंट बन गया, हर साल होने वाला इवेंट। ये one of the oldest film festival है एशिया का। एशिया का एक बहुत ही पुराने फिल्म फेस्टिवल में से है। ये जो है I F F I 2004 के बाद से हर साल गोवा में ही मनाया जाता है। ये एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म, वैश्विक मंच की तरह काम करता है बहुत सारी फिल्मों के लिए, पूरे विश्व की, पूरे वर्ल्ड की फिल्मों के लिए, ताकि वो अपनी आर्टिस्ट्री शोकेस कर सकें, अपना, अपनी कला दिखा सकें। ये आप लोग देख सकते हैं। हमारे यूनियन मिनिस्टर इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग के कौन है? यस, श्री अनुराग सिंह ठाकुर। इन्होंने इस फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया, शुरुआत करी इस फेस्टिवल की। विजन क्या है, सोच क्या है इस फेस्टिवल की? तो इस फेस्टिवल का विजन था रूटेड, यानी कि इसके जड़ें थी हमारे वैदिक स्कल्पचर महा उपनिषद के अंदर, जो एक सोच, एक बिलीफ प्रोवाइड करता है कि जो ये पूरा एक हमारा विश्व है वह एक बड़े परिवार की तरह है। The entire world is one big family, वसुधैव कुटुंबकम। यहाँ मेरा आप लोगों से क्वेश्चन है, अभी रिसेंटली एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल इवेंट होकर गई है जिसमें ये वसुधैव कुटुंबकम थीम थी, और ये इवेंट का नाम आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। प्लीज़ कमेंट सेक्शन को इंटरैक्टिव रखें ताकि आप लोगों को भी क्रेडिबिलिटी बढ़े और याद भी रहे। ओके, शेखर कपूर जो कि एक इंडियन फिल्म मेकर हैं, जिनकी फ़ोटो दी हुई है यहाँ पे, वो चेयरपर्सन बने इंटरनेशनल जूरी के। जूरी यानी कि जज को कहते हैं जूरी। ये इस साल जो है एक न्यू कैटेगरी ऐड हुई है जो कि best web series O T T, over the top, best web series की कैटेगरी ऐड हुई है। 32 एंट्रीज आई हैं, यानी कि 32 मूवीज सेलेक्ट हुई हैं, इसमें आई हैं, जो कि 10 लैंग्वेजेस से हैं।
ठीक है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। एक ओपनिंग फिल्म और एक होती है क्लोजिंग फिल्म। कोई भी फिल्म फेस्टिवल की शुरुआत में एक फिल्म दिखाई जाती है और एक एंड में एक फिल्म से उसको अंत किया जाता है। तो जो ओपनिंग फिल्म है वो इस साल की ब्रिटिश मूवी कैचिंग डस्ट है स्टुअर्ट गार्ट की, जिसमें एक वाइफ जो है अपने क्रिमिनल हस्बैंड को छोड़ने की कहानी नैरेट करती है। और जो क्लोजिंग फिल्म है वो है the featherweight by Robert Clooney और ये फेस्ट ये फिल्म जो है वो एक अमेरिकन बायोग्राफिकल स्पोर्ट्स ड्रामा है। ये आपकी फ़ोटो है कैचिंग डस्ट की और ये फ़ोटो है फेदर वेट की, एक ब्रिटिश और एक अमेरिकन। ठीक है, अब हम कुछ डिटेल्स देखें देखेंगे फिफ्टी फोर्थ I F F I की। इस साल के फेस्टिवल में 19 अवार्ड विनिंग फिल्म जो कि वेरियस इंटरनेशनल फिल्म से आई, वेरियस इंटरनेशनल फिल्मों से आई हैं पूरे साल की, उनको एसॉर्ट यानी कि सेलेक्ट किया गया था इसमें I F F I के लिए। ये जो इंटरनेशनल सिलेक्शन है उसमें 198 फिल्म्स आई, 13 वर्ल्ड प्रीमियर, 18 इंटरनेशनल प्रीमियर और 89 इंडियन प्रीमियर। प्रीमियर यानी मूवीज़ की प्रीमियर। ये एक सितारों से सजी हुई सेरेमनी थी। ओपनिंग सेरेमनी की बात करें तो स्टार स्टडेड थी, जिसमें बहुत सारे लोगों ने परफॉर्म किया, शाहिद कपूर वगैरह आप देख सकते हैं, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन हम लोग कुछ देखेंगे। इस साल जो इंडियन पैनोरामा सेक्शन थी उसमें 25 फीचर, एक सेक्शन था इंडियन पैनोरामा, उसमें 25 फीचर और 20 नॉन फीचर फिल्म्स थी। आपको नाम याद रखना है non feature selection Malayalam film Attam और मणिपुरी लैंग्वेज की फिल्म एंड्रो ड्रीम्स को, ठीक है, अट्टम एंड्रो ड्रीम्स। इसमें एक न्यू Initiative लॉन्च होता है जिसका नाम है क्रिएटिव माइंड्स ऑफ टुमारो, जिसमें 600 के अराउंड एंट्रीज आई, 600 लोगों ने इसको एंट्री एंट्री की, जो कि बड़ी चीज़ है। ये जो इनॉग्रेशन हुई उसमें एक नया कमेंसमेंट माने शुरुआत हुई सत्रहवें एडिशन एनएफडीसी फिल्म बाज़ार की, जो एक फिल्म सेगमेंट है आईएफएफआई की। यहाँ पे इंसेंटिव्स भी देखे गए कि अगर कोई फॉरेन फिल्म प्रोडक्शन इंडिया में होती है तो क्या इंसेंटिव मिलेगा, मतलब क्या पैसे मिलेंगे, तीस करोड़ फोर्टी परसेंट इंक्रीज़ हुआ, ये सारी चीज़ें हुई। सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट आईएफएफआई का है इनके अवार्ड्स। जो भी एक्सीलेंस होती है फिल्म मेकिंग की वो IFFI golden peacock award के नाम से देता है उनको अलग अलग कैटेगरीज, अलग अलग कैटेगरीज में, जैसे best feature film, best director, best actress etcetera, वो आप लोग पढ़ लेना। अब हम लोग अवार्ड्स और विनर्स याद करेंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका और यही याद करने की कोशिश करेंगे। बेस्ट फिल्म मिली है एंडलेस बॉर्डर को, जो कि एक पर्शियन फिल्म है जिसको डायरेक्ट किया है अब्बास अमीनी ने। ये फिल्म जो है एक ईरानियन टीचर की ओडेसी यानी कि उनकी कथा के ऊपर है। Best web series Panchayat season two को मिली है, जिसपे जिसमें मैंने स्टार मार्क किया है वो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो इंडियन है और भी रीजंस है। Best web series Panchayat season two बहुत अच्छी वेब सीरीज़ है। Best actor male Pauri Rahimian Sam endless borders के बॉर्डर के लिए। Best actor female Melanie Thierry को फिल्म पार्टी ऑफ फूल्स के लिए। स्पेशल जूरी अवार्ड मिला है ऋषभ शेट्टी को, जैसा कि देख सकते हो उसमें स्टार है, फिल्म कंटारा के लिए। ये बहुत अच्छी फिल्म अभी आई है।
बेस्ट डायरेक्टर मौका मिले तो ज़रूर देखें। बेस्ट डायरेक्टर स्टीफन कुमार देव को फिल्म ब्लागा लेसन्स के लिए। बेस्ट डेब्यूटेंट डायरेक्टर, डेब्यूटेंट माने अभी अभी आए हैं, जिन्होंने डेब्यू किया है, वो मिला है रेजर आज़ाद काया को अपनी film the seedlings of grow के लिए। Satyajit Ray life time achievement award, Satyajit Ray कौन है? वो इंडियन डायरेक्टर और कॉपीराइटर थे, बहुत ही फेमस, बहुत ही बड़ी हस्ती हमारे देश की। उनके नाम पे ये अवार्ड है जिस जो माइकल डगलस को मिला है, जो हॉलीवुड के बहुत बड़े लेजेंड है। ये हॉलीवुड के एक एक्टर और फिल्म प्रोड्यूसर हैं। माधुरी दीक्षित नेने को एक स्पेशल रिकग्निशन दिया गया है, उनका कंट्रीब्यूशन यानी उनका जो योगदान है भारतीय सिनेमा के लिए, कंट्रीब्यूशन टू भारतीय सिनेमा अवार्ड मिला है। तो ये सारे अवार्ड्स एंड विनर्स हैं। मैं एक बार और रीड करती हूँ, आप लोग भी मेरे साथ रीड करो ताकि आप लोगों को अभी याद हो जाए। Best film endless border, best web series Panchayat season two, best actor male Pouria Rahimi Sam for endless border जिसको बेस्ट फिल्म भी मिली है, best actor female Melanie Thierry for the film party of fools, special jury awards Rishab Shetty को कंटारा के लिए, बेस्ट डायरेक्टर स्टीफन कुमार देव को फिल्म लाग्या लेसन के लिए, बेस्ट डेब्यूटांट डायरेक्टर रेगर आजाद काया को for when the seedlings grow, Satyajit Ray life time achievement award ये मिला है माइकल डगलस को, और माधुरी दीक्षित नेने जो है उनको special recognition for contribution to भारतीय सिनेमा योगदान के लिए। तो ये था हमारा आज का सेशन। आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है मेरी कि इंटरैक्टिव रहें और जो मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा है वो आप लोग मेंशन करोगे कमेंट सेक्शन में, और आपको जो भी दूसरे टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे बताओगे। और हाँ, आप लोग पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। With this I conclude.